हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? Investing विद Hardeep में मैं आपका फिर से स्वागत करता हूं एक नई वीडियो और एक नए अपडेट में। अगर आपने चैनल पे पहली बार विजिट की है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि जितनी भी वीडियोज मैं अपलोड करूं आप लोगों तक नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच जाए। और अगर आप मेरे Telegram ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं अपडेट्स के लिए और अपने डाउट्स के लिए तो लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। बात करें Vodafone Idea लिमिटेड की तो पहली चीज़ तो ये समझिए कि अगर किसी को ये लग रहा है कि स्टॉक एकदम से सौ रुपये के आसपास चला जाएगा तो ऐसा नहीं होने वाला है, क्योंकि कंपनी अभी तक फाइव जी रोल आउट भी नहीं कर पाई है। उसके रिगार्डिंग भी अपडेट कंपनी की तरफ से दिया गया है। अभी रिसेंटली हमें चीज़ें देखने को मिली थी कि कंपनी अब फाइव जी रोल आउट करने की तैयारी में भी देखने को मिल रही है। लास्ट क्लोजिंग की बात करें तो बारह रुपये पचहत्तर पैसे पे दस पैसे की ही बड़ा स्टॉक में रही है। बारह रुपये पैंसठ पैसे के आसपास की प्रीवियस क्लोजिंग थी। बीते पाँच दिनों में तीन परसेंट तक करेक्ट हुआ है और बीता एक महीना डेढ़ परसेंट की गिरावट में बीता है। छह महीने की बात करें तो साढ़े आठ परसेंट के आसपास की करेक्शन है। यहाँ पे सिनेरियो ये समझिए कि Vodafone Idea एक लॉन्ग टर्म का प्लेयर है। शॉर्ट टर्म में अगर आप सोच रहे हैं कि एक डेढ़ साल में, दो साल में ही सौ दो सौ परसेंट के रिटर्न मिल जाएंगे तो बहुत रेयर चांसेज हैं कि इतने रिटर्न्स मिलें। क्वांटिटीज़ की अगर बात करूँ, अगर आप रिस्क ले रहे हैं, किसी ने हो सकता है कि एक लाख क्वांटिटी भी ऐड करी हो, इस रेट पे दस रुपये के आसपास हो सकता है कि भाई अगर दो चार रुपये बढ़ेगा तो मैं बेच दूंगा। अब डिफरेंट डिफरेंट सिनेरियोज हैं, उन सिनेरियोज के हिसाब से आप अपनी इन्वेस्टमेंट किस बेसिस पे कर रहे हैं ये डिपेंड करता है। आप रिस्क फैक्टर को मैनेज करके चल रहे हैं वो भी एक अच्छी बात है और करना भी जरूरी है। अगर आप सोच रहे हैं कि भी लॉन्ग टर्म में कितना मुनाफा बनेगा ये तो आने वाला समय बताएगा, कंपनी की परफॉर्मेंस बताएगी किस तरीके का काम करती है कंपनी आने वाले समय में। बीता एक साल अठहत्तर परसेंट के रिटर्न्स के साथ में बीता है। हालांकि पांच साल की बात करें तो सिर्फ साढ़े सात परसेंट के रिटर्न्स Vodafone Idea ने निकाल कर दिए। अपडेट की बात करें तो Vodafone Idea के जो सीईओ हैं अक्षय मुंद्रा, उन्होंने thanks mail भेजा है कस्टमर्स को, shares five G roll out update and more, यानी कि फाइव जी रोल आउट को लेके अपडेट जो है उनकी तरफ से दिया गया है। Vodafone Idea CEO Akshay Mundra has sent an mail. In the mail, Mundra expressed gratitude to customer. He shared the significant milestone when the companies recently concluded rupees eighteen thousand crore follow on public offer. FPO जो कंपनी की तरफ से अभी पेश किया गया था, अठारह करोड़ का जो फंड रेज एक तरीके से किया गया था FPO के जरिए, सब्सक्राइब हुआ सात गुना, सेवन टाइम्स सब्सक्राइब हुआ और इन्हीं अट्ठारह हजार करोड़ रुपयों की मदद से कंपनी फाइव जी रोल आउट करने वाली है। He also shared the company's plans, including an update on five G rollout. We are ready for a new chapter of growth and innovation that is empowered by our state-of-the-art network, advanced technology and unwavering commitments towards customer satisfaction, Mundra wrote in the letter. तो यहाँ पे अब जो ये पैसा इकट्ठा किया जा रहा, किया गया है FPO के जरिए, इसी की वजह से जो है कंपनी अब फाइव जी रोल आउट करने की तैयारी करने वाली है। अब कब होगा, कब तक जो है हमें Vodafone Idea का फाइव जी मार्केट में देखने को मिलेगा, ये आने वाला समय जरूर बताएगा। लेकिन अगर फाइव जी जल्दी ही रोल आउट करती है कंपनी तो उसका भी रेवेन्यू जनरेशन कहीं ना कहीं Vodafone Idea के share price पर इंपैक्ट जरूर डाल सकता है।
ओवरऑल वॉल्यूम की अगर बात करें तो सैंतीस करोड़ चौवन लाख अठहत्तर हज़ार चार सौ इक्यावन शेयर्स का वॉल्यूम स्टॉक में लास्ट क्लोजिंग में ट्रेड हुआ है। आफ्टर मार्केट ऑर्डर्स अगर आप देखें तो 11 करोड़ की जगह नहीं कहूंगा मैं, एक करोड़ उन्नीस लाख अड़सठ हज़ार चौवन शेयर्स जो हैं स्टॉक के बाइंग ऑर्डर में लगे हुए हैं, जबकि अगर मैं सेलिंग प्रेशर की बात करूं तो ninety six lakh seventy six thousand four hundred and sixty six shares, यानी कि buying pressure as compare to selling pressure ज़्यादा है। एक करोड़ उन्नीस लाख का बाइंग प्रेशर है, जबकि 96 लाख शेयर्स का ही जो है सेलिंग प्रेशर देखने को मिल रहा है। माहौल अभी भी स्टॉक के अंदर बेरिश बना हुआ है। टेक्निकल्स पे अगर आप थोड़ा सा फोकस करें तो स्टॉक जो है ऑलमोस्ट अपने सपोर्ट लेवल पे इस टाइम ट्रेड कर रहा है। ये सपोर्ट है और यहाँ से ही जो है स्टॉक ने पहले भी बाउंस बैक किया इसी रेंज से बारह रुपए के आसपास के, तो काफ़ी क्रूशियल कह सकते हैं, क्रूशियल लेवल है बारह रुपए का। आर एस I L R की 43 के अराउंड है, जो कि अभी भी बाइंग जोन में। तो यहाँ से अपसाइड या फिर डाउन साइड में प्रॉफिट बुकिंग अगर आती है तो स्टॉक 11 से 10 रुपए के आसपास तक मैक्सिमम करेक्ट हो सकता है, क्योंकि ऑलरेडी स्टॉक जो है इस टाइम सपोर्ट लेवल पे भी ट्रेड कर रहा है। तो लॉन्ग टर्म का पोर्टफोलियो जिस तरीके की आपकी स्ट्रेटेजी है उस हिसाब से ही आप लोगों को Vodafone Idea को कैरी फॉरवर्ड करना चाहिए।